Hello everyone, welcome back. I hope मेरे सारे फ्रेंड्स बहुत अच्छे से होंगे। तो आज के वीडियो में मैं लेकर आई हूँ अपने रेंटेड अपार्टमेंट का एक बहुत ही छोटे से बाथरूम का मेकओवर, जिसके लिए मैंने बहुत सारे DIYs बनाए हैं और बाथरूम की क्लीनिंग एंड ऑर्गेनाइजेशन कैसे मैं करती हूँ आज के वीडियो में सारी ही चीज़ें आपके साथ शेयर करूँगी। तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके इस छोटी सी फैमिली का पार्ट ज़रूर बनिए। बहुत ही अमेजिंग से आइडियाज़ आपको देखने को मिलेंगे और आज का वीडियो पूरा ही देखना, बिल्कुल स्किप मत करना। So without any delay let's begin. Bathroom की क्लीनिंग स्टार्ट करने से पहले मैं बनाऊंगी अपने बाथरूम के मेकओवर के लिए कुछ अमेजिंग से DIY जो कि बहुत ही अफोर्डेबल हैं और लो कॉस्ट हैं सारे ही आइडियाज़। बहुत ही पुराना ये मिरर है, लगभग 7-8 साल पुराना होगा और सी शेल्स का पूरा ही काम है इसके ऊपर। सो मैंने सोचा कि इसको थोड़ा सा कलर कर देते हैं, जिसके लिए मैंने एक्रेलिक कलर का यूज़ करा और एक ये कैंडल रखी थी तो इसका भी मैंने एक छोटा सा मेकओवर किया। एक्चुअली मैंने एक थीम डिसाइड करी है और उसी के आसपास मैं कलर यूज़ कर रही हूँ और जो भी चीज़ें उससे रिलेटेड है उन्हें यूज़ कर रही हूँ। कुछ पुराने she shells मेरे पास रखे हुए थे तो कैंडल के चारों ही तरफ मैंने ग्लूगन की हेल्प से इन्हें चिपका दिया और बहुत ही आसानी से बिना कोई खर्चा किए इतना प्यारा सा एक कैंडल तैयार हो गया। अब मैंने जो पतली वाली जूट रोप आती है उससे 3 रस्सियाँ ली और उन्हें चोटी की तरह बनाकर एक इस तरह की बड़ी रस्सी तैयार कर ली है। और एक पुराना इस तरह का प्लास्टिक का डब्बा पड़ा था, इसके ऊपर की साइड में ग्लूगन की हेल्प से ही मैंने इसे चिपका दिया और जिस जगह दोनों रस्सियों का जो जॉइंट आ रहा था वहाँ पर मैंने ग्लूगन की हेल्प से एक छोटे से कॉन्क शेल को चिपका दिया। पिंटरेस्ट पे मैंने बहुत ही सुंदर सुंदर से कुछ इस तरह के आर्ट के डिज़ाइंस देखे थे तो इन्हें भी मैंने कुछ सेलेक्ट करा थीम के अकॉर्डिंग ही और उनके कुछ प्रिंट आउट्स निकाल दिए और इन्हें कट करके मैंने बाथरूम के लिए इस तरह के छोटे छोटे से आर्टिफैक्ट्स तैयार करे हैं। पीछे कार्डबोर्ड लगाया है और एक डंडी लगा दी है। तो अब सारे ही DIY complete हो चुके हैं और हम चलते हैं बाथरूम की क्लीनिंग करने। तो क्लीनिंग के लिए मैं सिंपल सी चीज़ें ही यूज़ करती हूँ। सबसे पहले तो ये रेड वाला क्लीनर है जो बाथरूम क्लीनर है और एक टॉयलेट क्लीनर, और इसके साथ में मैंने पीताम्बरी लिया है जो टैप्स वगैरह को क्लीन करने के लिए मैं यूज़ करती हूँ। पीताम्बरी का एक पतला सा पेस्ट बना के टैप के ऊपर जितनी भी है वॉश बेसिन एरिया में या सिंक के ऊपर या जो भी बाथरूम की टैप है उनके ऊपर लगा के आधे घंटे के लिए छोड़ने से क्लीनिंग आसानी से हो जाती है। और जो भी टॉयलेट क्लीनर और बाथरूम क्लीनर है इन्हें भी मैंने आधे एक घंटे पहले ही डाल के छोड़ दिया था, तो इससे भी क्लीनिंग में बहुत हेल्प मिल जाती है। हाथों को सिक्योर करने के लिए मैं ग्लव्स का यूज़ करती हूँ, जिससे हाथों के ऊपर किसी भी तरह के हार्मफुल इफेक्ट ना हो और कोई रैशेस भी ना आए। तो बाथरूम की क्लीनिंग भी धीरे धीरे मैंने कंप्लीट करी। जो भी चीज़ें थी बहुत आसानी से इन चीज़ों की हेल्प से क्लीन हो जाती हैं। और अगर आप 15 डेज़ में या 10 डेज़ में एक बार बाथरूम इस तरह से क्लीन करते हैं तो ज़्यादा एफर्ट्स लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो अब बारी आ चुकी है हमारे सारे ही DIYs को बाथरूम के अंदर सेट करने की। तो मिरर को मैंने ऊपर एक नेल लगाकर इस तरह से फिक्स कर दिया और यहाँ पर जो एक्स्ट्रा वायर थे उन्हें इस तरह से लीव्स की हेल्प से मैंने हाइड कर दिया है। इन लीव्स को मैंने इस डोरी में ग्लूगन की हेल्प से लगा दिया था। हॉट ग्लू की हेल्प से ही मैंने वॉल के ऊपर कुछ फ़ोटो फ्रेम्स को भी चिपकाया है और ये शॉवर और टैप से थोड़ी सी दूर हैं तो यहाँ तक पानी की छींटें भी नहीं आती हैं। और सिस्टर्न के पीछे ही छोटा सा ये प्लेटफॉर्म जैसा बना हुआ है, यहाँ पर मैंने एक छोटा सा ऑर्गेनाइजर रखा है और उसके अंदर जो भी बाथरूम के एसेंशियल्स होते हैं उन्हें रख दिया है। जो अभी हमने प्लास्टिक का डब्बा मेकओवर किया था उसमें मैंने आर्टिफिशियल प्लांट लगाया है और ये कुछ टूटे हुए कप के बनाए हुए इस तरह के प्लांटर्स भी लगा दिए। और अब ये जो भी आर्टिफैक्ट्स हमने अभी बनाए थे वो सारे ही मैंने यहाँ पर डेकोरेट कर दिए हैं। छोटी सी कैंडल भी यहाँ पर ऐड कर दिए। एक ये इस तरह का ओवर the door hanger है जिसे मैं डोर के ऊपर हैंग करके रखती हूँ। इसके ऊपर हम अपनी टॉवल्स या नहाने के टाइम पे कपड़े भी हैंग कर सकते हैं। इस बाथरूम के अंदर कोई भी इस तरह का प्रोविज़न नहीं दिया है जहाँ पर हम कपड़े हैंग कर सकें। एक जगह टॉयलेट सीट के बिल्कुल पास में ही एक हैंगर है जहाँ पर टॉयलेट की टैप वगैरह भी हैं, तो वहाँ पर टॉवल या कपड़े रखना थोड़ा सा अनहाइजीनिक लगता है। अब जो भी सोप केस या साबुनदानी हम यहाँ पर यूज़ करते हैं तो यूज़ करने के बाद इस विंडो के ऊपर मैं यहाँ पर रख देती हूँ, तो एयर सर्कुलेशन की वजह से ये साबुन बहुत आराम से यहाँ पर सूख जाता है और जल्दी गलता भी नहीं है। वॉश बेसिन के ऊपर ज़्यादा सामान नहीं रखा है, सिर्फ एक हैंड वॉश की बॉटल है और एक ये DIY किया हुआ छोटा सा टूटे कप का प्लांटर है। सिस्टर्न के अंदर इस तरह के जो सिस्टर्न के छोटे छोटे सोप या टैबलेट्स आती हैं वो डाल दी हैं और फ्लश करने पर ये कलर छोड़ते हैं पानी में और अच्छी सी खुशबू भी आती है। बेसिन के अंदर कुछ नेफ्थलीन बॉल्स डाल दी एंड we are done. और हमारे बाथरूम का कंप्लीट मेकओवर भी हो चुका है, डेकोरेशन भी हो चुका है और बहुत अच्छे से हमने इसकी क्लीनिंग भी कर दी है। कैंडल को थोड़ा सा जलाते हैं और देखते हैं इसकी एक फाइनल रिवील की सारी ही चीज़ें कैसी लग रही हैं।
एक्चुअली इस अपार्टमेंट में दो बाथरूम दिए गए हैं और ये मेकओवर मैंने अपने मास्टर बेडरूम के अटैच बाथरूम का किया है। और इस बाथरूम को हम लोग ज़्यादा यूज़ नहीं करते हैं, सिर्फ नहाने के पर्पज़ के लिए ही ये ऑलमोस्ट यूज़ होता है, बाकी पूरा दिन ये ऐसे ही पड़ा रहता है। तो इस तरह का मेकओवर मैंने दिया है इसको, जो जल्दी से ख़राब भी नहीं होगा और दिखने में भी काफ़ी प्यारा सा प्लीजेंट वाइब अपीयर करता है। ऐसा कोई इशू नहीं है कि यहाँ पर चीज़ें जल्दी से ख़राब हो जाएंगी, सो प्लीज़ नेगेटिव कमेंट्स मत करिएगा। अगर फिर भी आपका मन है तो कर सकते हैं। सारी चीज़ें मैंने अफोर्डेबल रखी हैं, विद इन बजट हैं और आराम से घर पर मैंने तैयार कर ली। कोई भी रियल प्लांट मैंने यहाँ पर ऐड नहीं किया है क्योंकि मैं यहाँ पर रियल प्लांट रख कर देख चुकी हूँ, एक हफ्ते से ज़्यादा सर्वाइव नहीं कर पाती हैं और यही रीज़न है कि मैंने आज इस मेकओवर में यहाँ पर एक भी रियल प्लांट ऐड नहीं करा है। So friend, that is all for today. I hope आपको सारी ही चीज़ें अच्छी लगी होंगी। Bathroom Organization से रिलेटेड और भी वीडियो मेरे चैनल पर हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।